गुड मॉर्निंग फ्रेंड, मैं हूँ उषा दुर्वे अमरावती महाराष्ट्र से और वेलकम है आपका अपने चैनल Gardening With Usha पे। तो आपने तो ये ऑनलाइन मंगवाए हुए जो प्लांट है एग्लोनिमा के वो तो देखे होंगे, लेकिन इसमें से मुझे कुछ बुशी प्लांट मिले जो बहुत ही रिजनेबल प्राइस में थे, तो उसकी मैंने ऑनलाइन शॉपिंग की है। तो आज का जो वीडियो है अनबॉक्सिंग का वीडियो होगा। तो सबसे पहले अभी मेरा जो कलेक्शन है ना एग्लोनिमा का वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। और जैसे यहाँ पे आती हूँ ना, ये पूरे सेम प्लांट जो दिखते हैं ना, इतने बुशी प्लांट, ये तो सारे मेरे पिछले साल के हैं, लेकिन बाकी जो न्यू लिए हैं ना उसको भी मैं अगले साल इसी तरह से बुशी बनाऊंगी। और ये कुछ रेड जो है ये बीच में डालने के लिए अभी बीच बीच में प्लांट रखूंगी तो बहुत ही ज़्यादा ये पोर्शन खूबसूरत दिखेगा। तो चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं। तो ये मुझे आया है ऑर्डर वेस्ट बंगाल से, जहाँ से मैंने ये परचेज़ किया है। और आपको अगर चाहिए तो जो मैं आपको कैटलॉग लिंक दूंगी इसमें भी अवेलेबल होंगे। तो सबसे पहले ये जितने भी प्लांट हैं, तो हमारे यहाँ तो जैसे मैंने कहा कि सिंपल भी कोई भी प्लांट हो बहुत ही ज़्यादा रेट होते हैं। इस वजह से अगर कोई प्लांट मुझे अच्छे और बुशी या बहुत हेल्दी अगर मिल जाते हैं, थोड़े से अगर पैसे भी ज़्यादा देने पड़े फिर भी मैं ऑनलाइन लेना पसंद करती हूँ। तो एग्लोनिमा के हमारे यहाँ कुछ गिने चुने ही कलर है और बहुत ज़्यादा वैरायटी मैंने हमारे इसमें नहीं देखी है नर्सरी में, और जो भी देखे ना वो बिल्कुल कॉमन वाले थे। तो ये जो थे ना, ये तीन प्लांट जो थे जो मैंने मंगवाए थे और ये उन्होंने पूरा ये एक दिया था, इसमें से मैंने सिलेक्ट किए हुए जो राइट किया है वो वाले प्लांट है। तो ये वही तीन प्लांट इसमें आए हैं और बहुत ही ज़्यादा बुशी ये प्लांट है। तो चलिए इसका अनबॉक्सिंग करके मैं आपको दिखाती हूँ कि मुझे जो प्लांट आए हैं ऑनलाइन जो मैंने परचेस किए हैं वो मुझे किस कंडीशन में मिले हैं। तो इन्होंने पैकेजिंग तो बहुत ही देखिए एकदम मजबूती से की है, ताकि जो प्लांट है ना वो यहाँ से इन्होंने बांध भी दिया है शायद किसी डोरी से, और इसे हम खोलते हैं और बिल्कुल आराम से खोलना है इसे। तो बहुत ही ज़्यादा पैकिंग थी, इस वजह से मैंने इसको निकाल लिया है। और ये जो प्लांट है जो मुझे मिले हैं, तो चलिए देखते हैं। कुछ इस तरह से इन्होंने ये पूरे पैक किए हैं। देखिए यहाँ से भी इन्होंने पूरी सावधानी बरती है कि प्लांट जो है जब हमारे कुरियर यहाँ वहाँ फेंकते हैं तो वो प्लांट को कोई भी हार्म ना हो, इस तरह से इन्होंने बांध दिया है। और ऊपर भी देख सकते हैं कि इसके पत्ते जो है वो भी अलग पेपर से इन्होंने रैप किए हैं। और यहाँ पे देखिए ये टेप लगाकर जो है इन्होंने ये प्लांट ऐसे भेजे हैं। और देखिए बहुत ही हेल्दी, ऐसा कोई कह नहीं सकता कि ये प्लांट ऑनलाइन आए हैं, इतने ये सारे फ्रेश प्लांट मुझे मिले हैं। देखिए, और मेरे पास जो बाकी कलर थे वो तो थे, लेकिन इसमें कुछ अलग ये मुझे लगे, लेकिन जैसे पिक्चर में दिखाए थे बिल्कुल सेम वैसे ही है जो मैं आपको दिखाऊंगी। और अब निकाल के भी दिखाती हूँ कि ये किस तरह से प्लांट है।
तो जैसे ये प्लांट हमारे पास आते हैं, लगाने के कुछ दिन बाद जैसे आपको इसकी जो केयर करनी है वो भी आप यानी टाइम टू टाइम मैं आपके साथ शेयर करूँगी और इसे लगाने का जो एक स्पेशल वीडियो है वो भी मेरे चैनल पे मिल जाएगा। लेकिन फिर से एक डिटेल वीडियो बनाऊँगी कि इन्हें लगाते कैसे, इन्हें रिपोर्ट कैसे है करते हैं और इनका सॉइल मिक्स कैसा होता है, इसका भी वीडियो बनाऊँगी। ये सिर्फ अनबॉक्सिंग का वीडियो होगा और इसके जो आगे होगा ना तो वो कुछ उनके सॉइल के साथ वो डिटेल वीडियो होगा। और भी कुछ न्यू कलर या न्यू सेलर से परचेस किए हैं, तो एक एक सेलर से मैं प्लांट मंगवा रही हूँ ताकि जो हेल्दी प्लांट है ना वो आपको मिल सके। तो सबसे पहले मैं कस्टमर करके उनसे प्लांट लेती हूँ और उसके बाद जो अच्छे प्लांट होते हैं उन्हीं से मैं रिसेल करवाती हूँ। तो चलिए इसको अभी खोलते हैं। ये फर्स्ट टाइम मैंने मंगवाया है, इस वजह से आ, कुछ कलर तो है मेरे पास आ, लेकिन ये मेरे आ, जैसे फ्रेंड ने मंगवाए हैं और कुछ जो है इसमें से आ, मैं रख लूँगी। तो इस तरह से इनकी बहुत ही अच्छी, देखिए इन्होंने पैक बहुत ही अच्छा किया है। तो इनको निकालने के बाद इस इस पे देखिए इस कागज़ पे निकालूँगी क्योंकि ये देखिए एक ही पॉट में ये तीन प्लांट मुझे भेजे हैं। तो और ये कोकोपीट के साथ है, इस वजह से इसमें जो देखिए यहाँ से ये प्लांट हमें बहुत ही हेल्दी और फ्रेश मिल जाते हैं। तो इस वजह से इन्होंने कोकोपीट में लगाकर ये भेजे हैं और जो येलो लीव्स है वो निकाल लेते हैं। और इस तरह से मुझे ये लग रहा है कुछ इसका रूट जो है ना, रूट तो एकदम ठीक है, लेकिन ये जो पूरा ये सूख चुका है और बाकी जो न्यू न्यू रूट है ना वो यहाँ पे आपको दिखाई देगी कि वो एकदम फ्रेश है और हेल्दी है। तो इसको कट करके जहाँ तक ये ख़राब जो पोर्शन लग रहा है ना वो कट कर दीजिए और वहाँ पे फंगिसाइड लगा के फिर आपको इसके लगाना है। तो ये प्लांट हो गया और ये एक है और ये सेम, ये एक ही पॉट में जो दो प्लांट थे ना सेम लगे हुए, तो ये प्लांट है। तो इस ये तो अभी आ, शायद कलर कॉमन है, उनके पास और भी कलर थे, तो जैसे ही और कलर अवेलेबल होंगे तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगी। तो जितने भी नीचे की लीव्स है जो मिट्टी टच कर रहे होंगे उसको आप निकालेंगे इस तरह से। तो ये सबसे पहले काम पर करना पड़ता है। उसमें न्यू शूट भी दिखाई दे रहे हैं। ये भी दूसरा प्लांट है, देखिए यहाँ से भी, और ये और ये दो सेम है, ये भी एक ही प्लांट देखिए, इसमें ये रूट जो है वो एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। तो इस तरह से बिग बिग प्लांट मुझे मिले हैं, तो इनको अभी रिपोर्ट करना है। और देखिए रात का वक्त हो गया था, जैसे स्कूल से आई तो देखा कि पार्सल आया हुआ है, तो रात को ही मैंने अनबॉक्सिंग किया था और रात को ही लगा दिया था। तो जैसे मैंने कहा है कि जब भी आपका प्लांट का कोई ऑर्डर आता है तो सबसे पहले आपको सॉइल रेडी रखनी है। तो उसी तरह से मैंने सॉइल रेडी करके रखी थी और ये सारे प्लांट मैंने लगा दिए हैं।
और ये दो प्लांट तो लग गए और एक ये छोटे पॉट में लगाऊँगी। ये मेरा एट इंची पॉट है और जो दूसरा देख रहे हैं बड़े वाले वो दस इंची पॉट है, दस बाय दस का। तो इसमें ये छोटे से इसमें अभी ये दो प्लांट लगा दूँगी क्योंकि मेरे पास वाइट गमले नहीं है। मैंने सारे एग्लोनिमा जो है इंडोर प्लांट वो सारे मैंने वाइट गमले में लगाए हैं। तो ये जो है इसमें अभी मैं इस प्लांट को लगा दूँगी। इस प्लांट को लगाने के बाद आपको एक स्टिक का इन्हें सहारा देना पड़ेगा, क्योंकि ये, ये प्लांट अगर यहाँ वहाँ लुढ़क जाते हैं तो उसके बाद वो धीरे-धीरे गलने लगते हैं। इस वजह से आपको इन्हें स्ट्रेट खड़ा रखने के लिए ये थोड़ा सा आपको सपोर्ट देना पड़ेगा। यहाँ पे मैंने ये लकड़ी ली है और इसमें ये बाँध दिया है ये प्लास्टिक का जो है ना धागा वो, और उसमें ये दोनों प्लांट इस तरह से बाँध दूँगी कि ये बिल्कुल सीधे रहेंगे ताकि इनके एक भी लीव्स ख़राब ना हो। इस वजह से कैलेडियम हो, एग्लोनिमा हो या दूसरा कोई भी प्लांट हो जिनको सपोर्ट चाहिए ऑनलाइन किसी भी प्लांट को, उसको आपको ऐसे बांधना पड़ेगा। तो देखिए इसका एक भी पत्ता ख़राब नहीं होगा और बाकी भी इस इन प्लांट को मैंने ऐसा ही कर दिया है ताकि ये प्लांट अच्छे से खड़े रहे। तो फ्रेंड्स अब डालना है पानी। तो फ्रेंड्स आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट्स कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, happy gardening, stay safe.